नमस्कार दोस्तों आप सभी का इस चैनल बहुत बहुत स्वागत है और साथ ही साथ यह important questions आपके लिए बहुत ही महत्पूर्ण है और इसलिए वीडियो को लाश्ट तक जरू देखें यह 510 का इकाई एक का प्रश्ण है प्रश्ण है कि आधनिक जुग क्या है और आधनिक ज युग में जो विज्ञान की प्रगति है वह किस प्रकार हुई इस प्रश्णों का हम उत्तरिस में जानेंगे तो आईए हम इसको देख लेते हैं और अभी तक आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरू कर लें आधनिक काल में भारत पर अंग्रीजी शासन के का प्रणर ब्यज्ञानिक सोच और भारतिय प्रमप्रावों को तीज जटका लगा बिटिश काल के दोरान भारत में आधनिक विज्ञान पन नहीं पाया एक और तो अंग्रीजी भासा ने इसे भारतिय संस्क्रिश साथ मिलनी नहीं दिया और दूसरी और भारतिय दोक इसे ब विज्ञानिक और बहुत इक चर्चाय नहीं हो पाई जिससे लोगों को विज्ञानिक दिश्टकून का भिकास नहीं हुआ लेकि सबसे बड़ी कारणा है कि आदमी काल में भारत पर अंग्रेजी शासन प्रभावित हो गई थी और अंग्रेजों ने हमेशा भारत को चूसने का काम किया उन्हें कभी ऐसा नहीं सोचा कि भारत एक ऐसा देश है जिसकी अपनी एक संस्कृती है अब उस संस्कृती को बना करके रखना उनकी एक कामया भी वहनी चाही लेकिन उन्हें लगातार शोशन किया लगातार संस्कृती पर कुटारा घात किया वो हमेशा यही चाहते हैं कि भारत में एकता कभी न हो वे हमेशा एकता को तोड़ने का प्रियास किया आदनी काल में बिग्यान सिच्छा की दिकास को पढ़ने के लिए हमें पच्छे में बिग्यान की इतियास को जानना होगा चुझ्छ वोआ हुआ, भारत में घीमी गती से उसी का अंसरूण हुआ देखिये, काने का मतलब ये है, कि जो आदनी काल में, भारत में जो लिज्ञान की गती थी, वो बहुत कम थी, वो ही रोप में इसकी गती बहुत तेज थी तो हम इसमें चर्चा करेंगे कि भारत में आफिर में क्यों कमी रही जब कि वही चीज अंग्रेजियों के बीच बहुत तेजी सब्ड़ी तो देखे हम इसको आफ पढ़ने का चुरुआत करते हैं तो अब 18 सती के अंद तक बहुत सारी चीजों का खोज हुआ जिसमें आप कर सकते हैं कि रावर्ट बायल ज्वारा गैस का खोज होगा न्यूचन आइटन ने जो है गती का खोज किया और पिछले महोदे ने ऑक्सिजन का खोज किया जेम्स वाट ने भाप का खोज किया माइक सब्सक्राइब करने के लिए कई दास्निक संस्थाइं अस्थापित की गई इसी तरह से जो है रायल इंशूट आफ ग्रीट बिटेंड की अस्थापना की गई तो बहुत सारी संस्थाइं बनाई गई फिर 1823 अंग्लास को मैकनिक इंस्थापना हुई 1866 में टेकनिकल कालेज का दर्जा लिया गया तो 1847 में सिटी अफ लंदन इस्थापना हुई तो इस तरह से जो यह अस्थापनाएं लगातार होती रही और उसका जो सबसे बड़ा कारण था विचाहते थे वहां के वहां के विज्ञान को और वहां के आरिठीक सिटी को मजबूत करनेगा अठ रशोन में तीन उची विज्ञानिकों ने विज्ञान को सामाने सिच्छा का उंग बनाने की मांक्वी टी एन हैक्वले ने विज्ञान के प्राक्रितिक इत्यास और साचिक मांता प्रभाशन दिया जान टिंडल ने भौतिक सास के पठन प्रभाशन दिया, फारेडर ने व्यज्ञानिक दिश्ट को विख्षित करने पर जोज दिया, इन व्यज्ञानिकों का महान युगदान सिच्छा को आग बढ़ाने में था। सेकंडरी विद्यालों में विख्षित का स्थान पर सर्वेच्छन में आधारी जो है डेवन सायर कमिशन रिपोर्ट, अठास में प्रकासिती इस रिपोर्ट के प्रकासिती बढ़े अस्तरपल लुकों के पाठकर्म, गहतिक वर रशायन से लड़कियों के पाठकर्म में मनस् पूरे देश में अच्छा गया था उसके बाद सिच्छा तोड़ी प्रभावित हुई तो इस विदियो में इतना ही आपने देखा कि किस तरह से इरोप में जो है विज्ञान की प्रगति के लिए विज्ञानी खोजे हुई जैकि वहीं भारत में इस समन में कोई भी काज अ ब्यानिक प्रगति की कम ही पाई जाती है क्योंकि उस्तवरान निकाल में लंबे समय तक विष्टिश विष्टिश्यों का भारत पर हुकुमत था इस विदियो में इतना ही जय हिन जय भार